हेलो studen दो यहां हम start कर रहे हैं java का operator एडmi एक्स्रेसिंज का प्रोग्राम जिसके अंदर हम operators का यूजर कर रहेंगे और एक एक्स्रेशन को calculate करेंगे तो सबसे वहले हमने यहां पर class ले लेफियर किये हैं जिसका नाम हमने फर्स्ट कर दिया है और इसके अंदर हमने main method को declare कर दिया है अब इसके अंदर हम कुछ variables को declare कर देते हैं तो सबसे पहले हम variables ले लेते हैं हम कुछ integer variable ले लेते हैं जिसमें हम ले लेते हैं और हम a को values assign करा देते हैं यहां पर a को value हम दे देते हैं 10 एक और variable ले लेते हैं इसी के साथ हम b variable और b को value हम दे देते हैं 5 तो हम यहां पर दो वरियेबल हमने लिए हैं अभी उसके बाद हम कुछ फ्लोट वैल्यू भी ले लेते हैं लोट वैल्यू हम ले लेते हैं यहां पर हम फ्लोट की जंगाय ले लेते हैं लिए फ्लोट वैल्यू है तो इसके लिए हम इसके साथ एक यूस करना पड़ेगा दूसरा हमें को डिया पर डिफाइन कर देते हैं और डिको वैल्यू जम असाइन करा देते हैं 3.0 क्योंकि यह float value है तो हम इसको 0.0 लगाना इसके साथ जरूरी है और f हम float values के साथ लगाते हैं तो हमारी यहाँ पे हमने 2 integer value और 2 float value को declare कर दिया है हम यहाँ पे 2 expressions ले लेते हैं जिसमें हम ले लेते हैं एक हम ले लेते हैं expression 1 equals to और expression 1 के अंदर हम use कर लेते हैं integer of float दोनों values को तो हमारी expressions हम ले लेते हैं a multiplied b plus c by d एक expression हमने यह ले ली है हम एक और expression ले लेते हैं जिसे हम नाम देते हैं एक्स्प्रेशन टू एक्स्प्रेशन टू इक्वल्स टू हम यहां पर लेते हैं अब लुटिप्लाइड भी प्लस और यहां पर ब्रेकेट क्लोज और डिवाइड भाई टी तो यहां पर मैंने दू एक्स्प्रेशन ली हैं लेकिन एक चीज़ ध्यान रखी फ्रेंड अभी हमने आप एक्स्प्रेशन वन और एक्स्प्रेशन टू को डिक्लेयर नहीं किया है तो आप चाहें तो इनको उपर ही डिकलेयर कर सकते हैं और आप चाहें तो इनको यहां भी डिकलेयर कर सकते हैं तो हम एक लिए एक उपर डिफाइन कर देते हैं और एक हम नीचे डिकलेयर कर देते हैं तो हम एक तो यहीं पर डिकलेयर कर देते हैं एक्सप्रेशन वन ठीक ह तो अब अजबोले उसको हम यहाँ पर प्रिंट कराने वाले हैं तो उसके लिए हमें यूज़ करना पड़ेगा system.out.println अब यहाँ पर आपको result प्रिंट कराना है तो result of expression 1 equals to quotes आपके यहाँ पर close होंगे क्योंकि आपको इतना ही प्रिंट कराना है उसके बाद आपको plus expression 1 की value है तो plus expression 1 आपको लिखना पड़ेगा ठीक है और इसी तरीके से हमें दूसरी values प्रिंट करानी है expression 2 की तो उसके लिए भी same आपको यूज़ करना पड़ेगा print.out.println उसके बाद हम यहाँ भी same line ही यूज़ करेंगे result of expression 2 equals to quotes यहां पर close होंगे और हमें expression 2 की value print करानी है तो plus exp 2 चीक है तो यहां हमारी कॉडिंग खतम होती है अब हम अपने program को यहां पर run करके देखेंगे तो देखिए friends यहां पर हमारा result आ गया result of expression 152.133335 और results of expression 2 का result हमारा है 38.0 ठीक है तो यह था हमारी कॉडिंग दो expression जहां पर हमने solve की है ठीक है अब हम यहां पर कुछ और expressions को solve करेंगे यहां पर हम यूज करते हैं boolean values को तो हम boolean से declare कर देते हैं boolean और इसके साथ हम ले लेते हैं b1 नाम का एक variable ले लेते हैं equals to इसके साथ भी हम कोई expressions का use करने वाले हैं हम लिखते हैं a a greater than b logical and c greater than d इसके बाद यह expression जो है हमारी खतम हो गई है तो यह condition अगर true होगी तो इसका result true आएगा अगर false होगी तो इसका result false आएगा ठीक है इसी के साथ हम एक और expression ले ले लेते हैं type casting का हम उसके अंदर use करते हैं float और float के अंदर हम यहां पर use कर लेते हैं f1 नाम का variable f1 equals to अब यहां पर हम कोई expression लेंगे जिसको हमें convert करना हो अब आप देखेंगे friends a यहां पर हमने integer value ली है 10 और c हमारी float value है तो अगर हमें a divide by c कराना हो a divide by c अगर मैं कराना चाहती हूँ तो इसका result obvious है कि float में ही आएगा ठीक है अगर float में result आएगा लेकिन a हमारा integer है तो हमें इसको पहले पूरे को float में convert कराना पड़ेगा उसके लिए मुझे इसके आगे float लिखना पड़ेगा यानि कि a divide by c करके जो भी value आएगी वह पहले float में convert होगी और फिर वो f1 के अंदर जाएगी तो इन दोनों values को print कराने के लिए भी मुझे statement लिखनी पड़ेगी सिस्टम डोट आउट डोट प्रेंट एलन इसमें रिखेंगे रिजल्ट ओफ बीवन इक्वाल्स टू कोटेशन्स क्लोज होईंगी और प्लस करके हम यहां पे लिखने वाले हैं बीवन क्योंकि बीवन का रिजल्ट हमें मिलने वाला है नेक्स्ट हम इसके साथ लिखेंगे सिस्टम डोट आउट डोट प्रेंट एलन रिजल्ट ओफ एफ एफ वन इक्वाल्स तू प्लस एफ एफ वन ठीक है तो अब हम इसको रन करके देखते हैं तो देखिए फ्रेंट्स रिजल्ट ओफ बीवन यानि की बूलियन वेल्यू का रिजल्ट हमारा ट्रू शो हुआ है और रिजल्ट ओफ एफ वन हमारी फ्लोट वैल्यू दिखा रहा यानि की जो ए डिवाइड बाइ सी था उसको हमने टाइप कास्ट करके फ्लोट के अंदर कनवर्ट कर दिया था ठीक है अगर आप यहाँ पर देखना चाहते हैं तो ए डिवाइड बाइड बी भी कर सकते हैं अगर आप यहाँ पर ए डिवाइड बाइड बी करेंगे उस केस में इंटीजर रिजल्ट आएगा यानि की 10 बाइम में 5 रिजल्ट आना चाहिए 2 और हमें दिखाएगा के अंदर टाइप कास्ट कर दिया आप देखेंगे यहां पर एक इंक्रिमेंट और डिक्रिमेंट का भी एक्जामपल यहां पर हम ले लेते हैं इसके लिए हम प्रिंट आउट स्ट्रीटमेंट लेते हैं इसके बाद रिजल्ट ओफ इंक्रिमेंट इन ए तो हम एके अंदर इंक्रिमेंट करने वाले हैं तो आउट्पुट कराने के लिए आपको प्लस लिखना बढ़ता है और एके अंदर आप इंक्रिमेंट कराना चाहते हो तो आप ए प्लस प्लस यहां पर यूज़ कर सकते हो और सेमी कॉलन तो इसका आउट्पुट आप देखेंगे उसके बाद सेमी कॉलन तो देखिए इसका आउट्पुट क्या एगा इसका आउट्पुट है a equals to 10, 10 का मतलब है कि पहले value प्रिंट हुई उसके बाद इंक्रिमेंट हुआ क्योंकि हमने a plus plus किया है अगर हम इसी को plus plus a करके लिखते अगर हम इसको plus plus a लिखते उस case में देखी हमारा क्या result आता अब आपकी value पहले increment होगी उसके बाद print होगी तो यहाँ पे एकी value क्या print होगी एकी value हमारी 11 print होगी देखे एकी value होगई 11 तो यह थी हमारी increment operator इसी तरीकी से हम इसको decrement भी use कर सकते हैं यहाँ पे आप लोग इसको minus minus भी कर सकते हो इसका result देखे minus minus a करने का मतलब है पहले value decrease होगी by 1 और उसके बाद वो print होगी यानि यह 10 थी तो minus 1 9 होगी फिर वो print होगी तो अब इसका result आपका आएगा 9 चीक है और अगर इसी को हम a minus minus करें a minus minus करें तो value हमारी पहले print होगी उसके बाद decrease होगी तो यहां पे आपकी value जो है वो print होगी 10 और उसके बाद decrease होगी 9 सेट होगी तो यहां पे आपकी value सेट हो जाएगी 10 ठीक है तो यह था हमारा Java का operator and expressions का program जिसमें हमने float और integer कुछ values ली है और उसमें हमने कुछ expressions लेके अपनी चीजों को expressions को solve किया है इस पर हमने type casting भी यूज किया है increment, decrement operator भी यूज किया है